कहते हैं कि confidence is good but overconfidence is bad क्योंकि जब हमें overconfidence हो जाता है तो हम develop करते हैं superiority complex जिसके चलते हम लोगों को कम तर समझने लगते हैं नतीजा हमारे अपने लोग हमसे दूर हो जाते हैं या फिर कई बार हमें खुद embarrassing situation का सामना करना पड़ता है superiority complex को कैसे पहचाने कैसे जाने की यह हमारे अंदर develop हो रहा है क्या लक्षन होते हैं और साथ ही इससे कैसे बचा जा सकता है आज यह जानेंगे इस पर बात करने के लिए हमारे साथ है life coach महेश शर्मा महेश शर्मा जी आपका बहुत बहुत स्वागत है महेश जी से हम यह जानेंगे कि आकरकार कब और कैसे आदमी superiority complex को develop करता है और जब आदमी के अंदर इस तरह की भावना आ जाती है तो फिर उसका behavior क्या होता है महेश जी सबसे पहले तो हम यह जाना चाहेंगे कि superiority complex असल में है क्या क्योंकि कोई आदमी जब पैदा होता है तो उसके अंदर इस तरह का कोई complex नहीं होता लेकिन वक्त के साथ-साथ brown and brought up और बहुत सारी ऐसी conditions होती है जो आदमी के अंदर बहुत सारे behavioral changes पैदा करती है तो superiority complex को कैसे आदमी पहचान सकता है देखिए सुरुष superiority complex को अगर हम देखें तो कई तरह से यह आता है कई वज़े से आता है family background के वज़े से आता है कई बार आपने देखा होगा male dominant house है वहाँ पर जब हम देखते हैं जातर males में यह पाए जाता है कि आप देखते हैं कि घर के जो बड़े हैं वो अपने पूरे घर को चला रहे हैं और dominant करते है house को तो वहाँ से complex generate होता है हमारे अंदर की we are the head of the family इस त inferiority complex जो हमारे अंदर है उसको mask करने के लिए हम लोग ओड़ लेते हैं अपने उपर जी यानि कि कहने का मतलब आपका यह है कि कहीं ना कहीं हमारे अंदर को inferior भावना होती है और उसको हम छिपाने के लिए अपने आपको बेहतर दिखाने की कोशिश करते हैं तो यह superiority complex है लेक कि आदमी आज स्टेज पर आ चुका है कि वो गलत फैसले ले रहा है लेकिन उसके बावजूद भी वो समलने की कोशिश नहीं कर रहा है उसे लग रहा है कि उसका गलत फैसला भी सही है लाख कहने के बावजूद भी नहीं समझ रहा है लेकिए superiority complex जब हम बात कर रहे हैं तो मेरे अंदर एक self-confidence generate हो जाएगा और मैंस game में perform करता रहा हूँ लेकि इसका मतलब यह नहीं कि दूसरे भी fields में मैं excel करता हूं तो यह self-confidence है overconfidence है होता है कि जब मैं experience कि थूर जान लेता हूं तो मैं यह मानना शुरू कर देता हूं कि now it is very easy I can handle it without knowing the complexity of that situation यह overconfidence है but superiority complex तब है जब self-obsession आ जाये self-obsession कि हम तो ऐसे ही हैं हम तो ऐसा ही करते हैं मेरी जो बात है मैं ही सही हूं बाकी लग सब लोग तो मेरे से नीचे है अपने आपको superior सावित करना अलग चीज़ है दूसरों को नीचा दिखाना एक अलग चीज़ है तो superiority complex से जो ग्रस्थ है आ लेकिन फिर आदमी पहचाने कैसे क्योंकि यह बात हम यहां discuss कर रहे हैं हमारे लिए discuss करना आसान है लेकिन जो आदमी इस फिर और ची complex के चलते गरत फैसले ले रहा है उसके पहचान करना मुश्किल होता है कि उसके अंदर इस तरह का complex है या फिर वो इसका शिकार है तो उस से कैसे realize हो यह चीज़ देखिए सबसे मुश्किल बात सुपेटी complex में यही है कि जिसको होता है वो नहीं पहचान पाता इसी वज़े से बहुत बात देखा गया है कि इन लोगों को जिनको treatment के वह शकता है treatment भी नहीं मिल पाती क्योंकि जो psychology से जो सैक्रेटर से जिनके पास जो doctors हैं या जो counselors हैं उनको भी इनको लगता है कि उनको क्या मालूब है चेक है तो यह सो superior from inside क्यों कहते ही नहीं क्या जानते हैं मेरे बारे में तो वो help नहीं लेना चाहते हैं और जब वो help मिल लेता है उनको help नहीं मिल पाती इस वैसे treatment भी गूरा नहीं हो पाता तो बहुत मुश्किल है उस इंसान के लिए जानना कि मेरे में superiority complex है लेकिन जो आसपास के लोग है family के friends वो सब उनको दिख जाता है कि superiority complex है तो उस time पर वो किसी की परवा नहीं करते वो सिर्फ अपने बारे में so self-centered कि उनको अपने आसपास कुछ भी दिखाए नहीं देता तो अगर आ में बोलेगा कि जो मैं बोल रहा हो ठीक है मेरी बात को सुनो मेरे orders को मानो और अगर आप उनकी बाते नहीं मानते तो वो आप पर हावी हो जाते है that is superiority complex क्या हम यह कह सकते हैं कि proud या फिर superiority complex एक ही चीज है इसमें कुछ फर्क है फर्क है प्राउड एक हद तक अगर है proud का मत इसका use किया कि मैंने यह काम किया है that's proud लेकिन वो proud अगर हर चीजों के लिए हो जाता है proud एक किसी particular चीज के लिए होता है कि मैंने life में यह achieve किया है तो मैं ऐसा हूँ लेकिन अगर वो proud जीवन के हर शेत्र में लागू हो जाए तो वो superiority complex बन जाता है जैसे कि अगर जो चीज मुझे मालूम भी नहीं है फिर भी उसके बारे में मेरे अंदर यह feeling आती है कि मैं इसके बारे में जानता हूँ और को कोई इसके बारे में नहीं जानता that's becomes a superintry complex so it is basically अगर हम यहां बताना चाहें तो self-obsession की स्थिती में जैसे ही पहुंचता है तो it becomes a disease it requires medical help it requires some professional help but जो problem हम मैं तो लग रहा है जो देख रहा है लेकिन जिसके साथ हो रहा है उसको नहीं लगता यह चीज़ यानि कि हम यह कह सकते हैं कि प्राउट sometime is good sometime is bad but superiority complex is always bad मैं आपसे यह जाना चाहूँगा जिस आदमी में superiority complex होता है उसका behavior किस तरह का होता है देखिए अगर उसको देखें आप अपने आसपर भी देखें या हम भी notice करते हैं कि आपको वो शक्स बहुत tight मिलेगा मतलब he's not flexible basically flexibility नहीं होती है किसी भी चीज़ को अगर उसने कह दिय है तो अगर वो गल्त भी है तब भी वो उससे backup नहीं करता है वो उसको defend करता है यह this is one of the biggest observing methods है वो उसको defend करेगा कि जो मैंने कहा दिया वो ठीक है दूसरी चीज़ वो अपनी बातों को लागू करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं क्योंकि एक बार अगर उनने को ची काम करवाना चाहते हैं उसी conditions में जिस condition में वो करते हैं तो यह कुछ चीजे है और और अच्छी चीज यहां पर मुझे को अभी बताना अच्छा लगेगा आपको emotional बिल्कुल नहीं होते है अच्छा emotions उनके लिए एक तरह का यह माली जी कि it's a danger अच्छा अगर उनके सामने क आप रखते हैं या emotional होते हैं तो उसको straight forward reject कर देते हैं इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं उनके अंदर fear of intimacy भी रहता है चल रहे होते हैं तो it's a very difficult situation basically जी यानि कि अगर आपके अंदर superiority complex है तो relationship पर भी इसका असर पड़ता है आप अपने आपको बहतर समचने लगते हैं रिष्टों को आप एहमियत नहीं देते हैं नतीजा यह होता है कि life में बहुत सारी problems आती हैं महें जी मैं आपसे जाना चाह तो आप superiority complex से ग्रस्त होंगे यहां पर एक जो psychological truth है इसके पीछे वो यह कि जब भी पैसा या power आपके पास आती है तो जो भी चीज आपके अंदर है वो ही increase होती है अगर आपके अंदर शुरू से ही kindness और love है वो increase हो जाएगा लेकिन अगर आपके अंदर शुरू से ही यह dominant क भावना है शुरू से ही आपकी complex है आपके अंदर अगर infinity complex भी है तो भी वो superiority में change हो जाता है यानि अगर आपके अंदर शुरू से ही वो चीजे है जो पहले यह power और पैसा नहीं था इसलिए दबी हुई थी अब जो पावर और पैसा आ आपके पास तो यह बाहर निकल के आ इसलिए यह मित है कि पैसा और पावर आदमी को प्रावडी मनाता है प्रावडी वो पहले से था बड़ पैसा और पावर उसको दिखा देता है बिलकुल यानि कि यह जानना बहुत जरूरी है कि अगर हमारे अंदर superiority complex है और आज हम सफल हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि सफल क्या क्या परिशानिया उठानी पड़ती हैं यह भी जानेंगे